हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आया हूं जिसके अंदर हम रॉकवेल के साढ़े पाँच सौ litre stainless steel deep freezer की अनबॉक्सिंग करेंगे और इसके फीचर के बारे में बताएंगे, प्राइस बताएंगे, वारंटी बताएंगे और कहां से परचेज कर सकते हैं इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और ये रॉकवेल का I am green साढ़े पाँच सौ लीटर deep freezer है और जो काफ़ी अच्छे से इसकी पैकिंग होके आती है। और इसकी पैकिंग मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ बॉक्स को और मिलते हैं फिर अनबॉक्सिंग के बाद और इसके फीचर क्वालिटी के बारे में भी बात करेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखना है, उसके बाद ही दोस्तों अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं मेरे को। और ये deep freezer अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं आपको नंबर भी प्रोवाइड करूँगा। वीडियो में कहीं भी आपको मेरा mobile number मिल सकता है, तो वीडियो पूरा देखना है, उसके बाद ही मेरा mobile number वीडियो में कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा। ये रॉकवेल का I am green साढ़े पाँच सौ लीटर stainless steel में डीप फ्रीज होने वाला है दोस्तों। और इसके अंदर अगर फीचर की बात करें तो इसके अंदर सबसे अच्छा और सबसे बेस्ट क्वालिटी वाला फीचर जो है ये है दोस्तों। इसके अंदर आपको सौ परसेंट कॉपर कूलिंग कोयल मिल, देखने को मिलती है, जो आज तक किसी भी कंपनी ने ऐसा deep freezer नहीं बनाया है। दूसरा, इसके अंदर आपको टेन ईयर बॉडी वारंटी देखने के लिए मिलती है, फाइव ईयर कंप्रेसर वारंटी मिलती है, फाइव स्टार रेटिंग के साथ ये deep freezer आता है। हैवी ड्यूटी convertable freezer रहता है दोस्तों। डुअल कंडेंसर मिलेगा इसमें आपको और कोने में एक ब्रांडिंग मिलेगी जिस पे रॉकवेल का नाम लिखा हुआ है। जो दो डोर दिए गए हैं ऊपर, दोनों में आपको लॉक देखने के लिए मिलता है, जो आप इसको अपने deep freezer को लॉक कर सकते हैं ताकि कोई भी बंदा आपकी परमिशन के बगैर ना खोले deep freezer को। रॉकवेल के deep freezer के ऊपर डोर पे क्या लिखा हुआ है, तो लिखा हुआ है freezer के छः घंटे लगातार चलने के बाद उसमें फ्रोज़न फूड और आइसक्रीम आप रख सकते हैं। अगर आइसक्रीम और फ्रोज़न फूड रखना चाहते हैं तो डीप फ्रीज को छः घंटे चलाना है ताकि इसके अंदर टेम्परेचर अच्छा हो जाए और आपकी आइसक्रीम वगैरह पिघले ना। तो आपको छः घंटे लगातार deep freezer चलाने के बाद इसके अंदर आइसक्रीम रखनी है। कोल्ड ड्रिंक रखना चाहते हैं तो एक घंटे चलाने के बाद ही आप रख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आइसक्रीम रखना चाहते हैं तो छः घंटे चलाइए डीप फ्रीज को, उसके बाद इसमें आप आइसक्रीम वगैरह रखिए। एक्सटेंड वारंटी करा सकते हैं या एक्टिवेट वारंटी करा सकते हैं। Rockwell dot C O dot in पर जाके अपनी वारंटी एक्टिवेशन करा सकते हैं दोस्तों।
और बात करें इसके दूसरे डोर पे क्या दिया गया है आपको, दूसरे डोर पे दोस्तों आपको ऑप्टीमो टेस्टिंग दी गई है, मतलब कि 42 डिग्री टेम्परेचर पे डीप freezer को टेस्ट करके देखा गया है। 42 डिग्री टेम्परेचर होने के बाद भी ये डीप freezer गर्मियों में हैंग नहीं होने वाला है दोस्तों। काफ़ी हैवी ड्यूटी deep freezer है। इसके साथ आपको ये एक साल में तिहत्तर सौ रुपये की बिजली की बचत मिलेगी और 12 साल डीप freezer की लाइफ बताई है कंपनी ने। और ये हीट जनरेशन कम से कम करता है। बॉडी की मोटाई 90 एम एम दी गई है दोस्तों।
डीप freezer के अंदर दोस्तों आपको one to seven temperature control मिलता है। एक कंप्रेसर लाइन, कंप्रेसर और लाइन के लिए आपको लाइट मिल जाती है येलो और ग्रीन कलर की, जिससे आपको पता चल जाए आपका डीप freezer ऑन है या नहीं है। इसके अलावा वेंटिलेशन के लिए नीचे आपको एक जाली टाइप दी गई है जिससे कि एयर सर्कुलेशन बना रहे। और ये आपको डीप फ्रीज में तीनों साइड दी जाती है दोस्तों। ये आपको राइट साइड में भी जाली दी गई है और डीप freezer के बैक साइड में आपको डीप freezer की वायर दी गई है। इसके अलावा आपको वेंटिलेशन के लिए जाली लगा के दी गई है दोस्तों। और बात करें डीप freezer, दोस्तों डीप freezer जो रॉकवेल कंपनी का रहता है वो तीन से चार बार चेक किया जाता है और जो बंदे चेक करते हैं उनके इस पे साइन एंड सिग्नेचर भी किए गए हैं। ऐसा नहीं आपको फ्रेश पीस में कोई कंप्लेन देखने के लिए मिलती है। और ये डीप freezer का सर्किट डायग्राम दिया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये डीप freezer का सर्किट डायग्राम है। और ये आपको यहाँ पे जी एफ आर साढ़े पाँच सौ एस एस मॉडल का सीरियल नंबर दिया गया है। इसके अलावा ये कितना एनर्जी कंजप्शन करता है वो इस पे लिखा गया है, आप देख सकते हैं। ये कस्टमर केयर रॉकवेल का टोल फ्री नंबर है जिस पे आप nine to six P M call करके अपनी कंप्लेन नोट करा सकते हैं। बाई चांस कोई डीप freezer में दिक्कत आती है तो संडे हमारा ऑफ रहता है, nine to six P M आप कस्टमर केयर में कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें डीप freezer में आपको चार हुक दिए जाते हैं जिससे आप डीप freezer को तो उन डीप freezer के डोर उसके ऊपर सेट हो सकते हैं। और पीछे की तरफ बिल्कुल मिड में आपको एक रॉकवेल मेक इन इंडिया की ब्रांडिंग देखने के लिए मिलती है।
अभी डीप freezer को ओपन करें तो अभी ओपन करते हैं दोस्तों। डीप freezer को ओपन करने से पहले मैं चाहता हूं आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आज मैं आपको दिखाने वाला हूं एक धमाकेदार चीज़।
आप बोलेंगे कि भी ऐसा डीप फ्रीज तो हमने कभी देखा ही नहीं। एस एन freezer लेके आता है आपके लिए ऐसे ही Deep Freezer दोस्तों। ये देखिए, अंदर रॉकवेल कंपनी ने stainless steel का यूज़ किया है और एक बास्केट आएगी इसके साथ। ये देखिए दोस्तों, और इधर आपको अंदर बॉडी में stainless steel देखने के लिए मिलेगा। ये एक ब्रैकेट दी गई है जिससे आप यहाँ पे अपने दूध वगैरह की थैली रख सकते हैं या कोई भी प्रोडक्ट रख सकते हैं। और ये लॉक सिस्टम के लिए क्लिप दी गई है। इसके अलावा अगर आप देखना चाहते हैं Deep Freezer के अंदर और क्या दिया गया है,
तो ये वाटर वॉल दिया गया है, आपको दिख रहा होगा।
हम इस वीडियो में आपको दिखाने जो चीज़ जा रहे हैं ये यूट्यूब पे किसी भी बंदे ने नहीं दिखाई है। और ये जो I am green Rockwell का साढ़े पाँच सौ लीटर जो मैं मॉडल आपको दिखाऊंगा ये ऑनलाइन भी आपको नहीं मिलेगा, ये ओनली मिलेगा आपको एस एन freezer पे। एस एन freezer पे ही आपको ऐसी दोस्तों चीज़ें मिल सकती हैं। ये देख सकते हैं क्या चीज़ बनाई है रॉकवेल ने। ये पूरा अंदर स्टील की बॉडी दी गई है दोस्तों, और ये एस एस तीन सौ चार यूज किया गया है अंदर। तो ये हमारा डीप फ्रीज रहने वाला है दोस्तों, अंदर से stainless steel में आता है और इसके अंदर डबल डोर, दो ढक्कन मिलेंगे आपको, दो डोर रहते हैं जिनको आप आसानी से खोल और बंद कर सकते हैं। और एक बास्केट मिलने वाली है आपको रॉकवेल के Deep Freezer में। दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको जल्दी जल्दी इस Deep Freezer के फीचर बता देता हूँ। ये रॉकवेल का साढ़े पाँच सौ लीटर Deep Freezer है जो अंदर इसमें stainless steel आता है और ये तीन सौ चार स्टील रहता है जिसके अंदर जंग नहीं लगता है दोस्तों। डबल डोर में Deep Freezer आएगा, एक आपको इसके साथ बास्केट देखने के लिए मिलेगी और एक ब्रैकेट रहती है जिसमें आप यहाँ पे दही वगैरह के या कोई भी बोतल वगैरह रख सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको सौ परसेंट कॉपर कोयल मिलेगी जिसकी वारंटी टेन ईयर बॉडी वारंटी रहेगी, फाइव ईयर कंप्रेसर वारंटी। आप इसका टेम्परेचर सेट कर सकते हैं, convertable deep freezer है, one two seven temperature set कर सकते हैं। और ये आपको I am green deep freezer मिलेगा दोस्तों। काफ़ी हैवी ड्यूटी Deep Freezer होने वाला है stainless steel में। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं दोस्तों तो स्क्रीन पे आपको नंबर दिया गया होगा और आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। all over india से आप इस Deep Freezer को ऑर्डर करके हमसे मंगा सकते हैं दोस्तों। काफ़ी शानदार Deep Freezer है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। Tata, bye bye, see you, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। अगर आप ऐसी नई नई वीडियो देखना चाहते हैं S N freezer YouTube channel पर आकर आप ऐसी वीडियो देख सकते हैं और Deep Freezer ऑर्डर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं किसी नई वीडियो में और चैनल को जाते जाते सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना।